हलो दोस्तो कैसे हैं आप लोग तो दोस्तो इस वीडियो में बताने वालाओं की अगर आपका तबकर्लना का जो है मूबाइल नम्मर बंद हो चुका है और आप जो है अफसर मशीन पे जाकर अपना अफसर एकाउंट का जो है Mobile number change कर दिये हो क्योंकि दुस्तो जो UPSER account में आपका mobile number add होता है वो ही number add आपके तब करना में भी होता है तो दुस्तो अगर आप UPSER machine पे दाकर अपना UPSER account का mobile number अपडेट कर दिये हो अपडेट करने के बाद भी आप तब करना जब open कर रहे हो तो जो verification code है आपके पुराने वाले नमर पे आ रहा है जो नमर बंद हो चुका है तो आप कैसे जो है नए वाले नमर पे जो आपने अफसर एकाउंट पे add किया है उस नमर पे आप तबकनला का verification code जो है कैसे ले सकते हो और अपना तबकलना कैसे open कर सकते हो चलिए मैं आपको बताता हूँ तो दोस्तो जब हम तबकलना एप को open करते हैं तो उपर के साइड में एकामा नम्मर हमारा मांगता है और जो हम तबकलना का password बनाए हैं, password डालने के बाद जो है तो तबकलना जो है open नहीं होगा तो इस problem को कैसे आप solve कर सकते हो अगर आप जो है after machine पे जाकर अपना mobile number चेंज कर दिये हो तो दूसरे नम्मर पे आप कैसे नए वाले नम्मर पे verification code ले सकते हो चलिए मैं आपको बताता हूँ तो आपको back चले जाना है और नीचे आपको forget password पे click कर देना है उसके बाद दोस्तो forget password पे click करेंगे तो उपर के side में जो है एकामा नम्मर डाल दीजीगा और एकामे पे जो जनम date है वो आपको डाल देना है तो चलिए मैं डाल के आगे बताता हूँ क्या करना है कामा नम्मर डालने के बाद और जनम date डालने के बाद जैसे आप nest पे click करेंगे तो आपका जो है नए नम्मर पे message आ जाएगा देख लिजे मेरा आ चुका है verification code जो है नए वाले नम्मर पे आ चुका है आठ नम्मर का तो चलिए मैं select कर लेता हूँ दोस्तो जब आप new password आठ नम्मर डाल देंगे तो यहाँ पे जो है green का ट्रिक लग जाएगा सही का जो है mark लग जाएगा फिर आप nest पे click करेंगे तो अपना location जो है save कर लेना इसी पे click करके click करने के बाद save करेंगे तो यहाँ पे agree करने को बोलेगा agree कर दीजेगा और आपका जो है location save हो जाएगा और यहाँ पे trick कर दीजेगा ओके कर दीजेगा आपका तब करना open हो जाएगा दोस्तो अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक कर दीजेगा और नीचे कमेट करके ज़रूर बताएगा कि आपका जो problem था वो solve हुआ कि नहीं इस तरीके से तो दोस्तो फिर मिलेंगे आप लोग से कुछ नए वीडियो के साथ जैहिन वंदे मात्रम